न्यूजीलैंड के खिलाफ पहले वनडे मैच में ही टीम इंडिया की तरफ़ से शुभमन गिल ने धुआंधार बल्लेबाजी करते हुए वनडे क्रिकेट में विश्व रिकॉर्ड बना दिया है। हालाँकि भारतीय टीम द्वारा दिए गए तीन सौ उनचास रनों के जवाब में न्यूजीलैंड की टीम भी जीत के काफ़ी करीब पहुँच चुकी थी। दरअसल न्यूजीलैंड की तरफ़ से माइकल ब्रेसवेल ने ताबड़तोड़ तूफानी बल्लेबाजी करते हुए एक समय अपनी टीम को जीत के काफ़ी करीब पहुँचा चुके थे। जी हाँ, माइकल ब्रेसवेल 10 चौके और 12 शानदार छक्कों की मदद से 140 रनों की पारी खेल कर आउट हुए। इससे पहले टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी भारतीय टीम की तरफ़ से कप्तान रोहित शर्मा और शुभमन गिल ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए अच्छी शुरुआत दिलाई, लेकिन कप्तान रोहित शर्मा 34 रन के निजी स्कोर पर आउट हो गए। इसके बाद शुभमन गिल ने जमकर न्यूजीलैंड के गेंदबाजों की खबर ली। जी हां, आपको बता दें कि शुभमन गिल की धुआंधार बल्लेबाजी देखकर एक समय ऐसा लग रहा था कि अंतर्राष्ट्रीय वनडे क्रिकेट में रोहित शर्मा द्वारा बनाए गए दो रनों के विश्व रिकॉर्ड को ध्वस्त कर सकते हैं, लेकिन दुर्भाग्यवश शुभमन गिल 208 रनों की ऐतिहासिक पारी खेलकर आउट हो गए। खैर, भले ही शुभमन गिल रोहित शर्मा के विश्व रिकॉर्ड को तोड़ने से चूक गए, लेकिन शुभमन गिल ने दोहरा शतक लगाकर एक बार फिर साबित कर दिया है कि आने वाले समय में शुभमन गिल वनडे क्रिकेट में कई बड़े विश्व रिकॉर्ड बना सकते हैं। शुभमन गिल के आक्रामक पारी के दम पर ही भारतीय टीम न्यूजीलैंड जैसी मज़बूत टीम को हराने में कामयाब रही। दरअसल इस मैच में भारतीय टीम के दिग्गज बल्लेबाज विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, ईशान किशन के साथ साथ कप्तान रोहित शर्मा भी सस्ते में आउट हो गए। टीम इंडिया के लिए गनीमत यह रही कि बतौर सलामी बल्लेबाज आए शुभमन गिल ने डट कर न्यूजीलैंड के गेंदबाजों का सामना किया। शुभमन गिल की इस तूफानी पारी को देखने के बाद उनकी तुलना रोहित शर्मा, क्रिस गेल और वीरेंद्र सहवाग जैसे विश्व चैंपियन बल्लेबाजों से हो रही है। खुद कप्तान रोहित शर्मा भी मान रहे हैं कि शुभमन गिल वर्ल्ड कप में अपनी तूफानी बल्लेबाजी के दम पर टीम इंडिया को जीत दिला सकते हैं।